Hello everyone, welcome to our YouTube channel. In this video we will discuss the nomenclature of coordination compounds. Discuss करेंगे हम। लास्ट वीडियो में हमने chelate ligand, chelate effect, all things discuss कर ली थी। इन दिस वीडियो हम देखने वाले हैं nomenclature ऑफ cordination compound, क्योंकि वन या टू मार्क्स में क्वेश्चन पूछ लेते हैं आपसे। जैसे नेमिंग करनी है हमें, कोऑर्डिनेशन कोई भी कॉम्प्लेक्स मिलेगा तो आपको नेमिंग पूछ लेते हैं, तो आपको पता होनी चाहिए। तो इसके लिए कुछ रूल्स हैं, उनके अकॉर्डिंग हम देखते हैं कि क्या रूल्स हैं, कुछ हम एग्जाम्पल्स भी करेंगे nomenclature cordination compound की। देखिए फर्स्ट हमें ये तो पता है कि जो आईयूपैक नेम देखते हैं हम, आईयूपैक की सबसे पहले फुल फॉर्म क्या होती है, international union of pure and applied chemistry. तो हमें देखना है cordination compound का कुछ नेम के लिए कुछ फॉलोइंग रूल्स दे रखे हैं इन्होंने। तो देखो फर्स्ट रूल क्या होता है हमारा, ऑर्डर ऑफ नेमिंग आयन। जो नेमिंग आयन है ना उसका ऑर्डर क्या होगा। देखो हमें पता है कि कॉम्प्लेक्स देखेंगे हम तो वो टू टाइप के हो सकते हैं, या तो वो कैटायनिक हो सकता है, एनायनिक या न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स भी हो सकता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, अगर आपके पास एक कैटायनिक कॉम्प्लेक्स है, ठीक है, तो एक कैटाइन है तो उसको कैटाइन है आपका और एनाइन है, तो सबसे पहले हम कैटाइन को नेम करेंगे और देन एनाइन को करेंगे। फॉर एग्जांपल जैसे एन ए सी एल है आपके पास या एन ए एफ है, तो N A positive C L negative, तो यहाँ पे कैटाइन कौन है, सोडियम, और एनाइन कौन है, क्लोरीन, ठीक है, कैटाइन एनाइन ये। तो इसमें देखो इन्होंने क्या बोला, कैटाइन को पहले नेम करेंगे, तो देखो सोडियम एन ए सी एल है तो उसको हम क्या बोलते हैं, सोडियम क्लोराइड, मीन्स हम कैटाइन को पहले बोलते हैं और एनाइन को बाद में। ऐसे नहीं बोलते ना कि क्लोराइड सोडियम, क्लोराइड पहले बोलते हैं, इस मीन्स एनाइन, लेकिन कैटाइन पहले आता है, एनाइन बाद में आता है, तो तभी हम सोडियम क्लोराइड एन ए एफ होता तो सोडियम फ्लोराइड, ठीक है। तो फर्स्ट तो हो गया ऑर्डर किसको देनी है प्रीफरेंस, कैटाइन को, देन एनाइन को, ठीक है। सेकंड आता है आपके पास नेमिंग द कोऑर्डिनेशन स्फीयर। अब हमने देखा था कोऑर्डिनेशन स्फीयर क्या होता है, जिसमें मेटल लिगेंड अंदर होते हैं। अब उसकी नेमिंग कैसे करेंगे, तो यहाँ पे जो लिगेंड है ना, जो मेटल सेंट्रल मेटल से जो लिगेंड अटैच होगा ना, उसकी नेमिंग पहले करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे कॉम्प्लेक्स दे रखा है आपके पास C O N S three thrice C L three, तो यहाँ पे क्या हो गया, जो लिगेंड कौन है आपके पास, अमोनिया, तो अमोनिया और क्लोरीन दोनों लिगेंड हैं, तो इनकी नेमिंग पहले करेंगे और बाद में हम सेंट्रल मेटल आयन है ना जो को उसका नेम लेंगे, ठीक है। आप एग्जाम्पल से देखोगे तो आपको क्लियर होगा और ज़्यादा। अब थर्ड रूल क्या है आपका, नेम ऑफ लिगेंड। लिगेंड के डिफरेंट टाइप हो गए, तो ये आपको टर्म माइंड में रखनी है क्या कि जो नेगेटिव लिगेंड होंगे ना उनके तो एंड में लिखते हैं हम ओ, जैसे फ्लोरीन है तो नेगेटिव लिगेंड है तो फ्लोराइडो, क्लोरीन है तो क्लोराइडो, ओ लगाएँगे लास्ट में, ब्रोमीन है तो ब्रोमो, ओएच है तो हाइड्रोक्सो, साइनो, साइनाइड है तो साइनो जैसे हैं, एसीटेट है तो एसीटो, ओ लगाएँगे लास्ट में। और जो भी पॉजिटिव लिगेंड होंगे ना उनके लास्ट में हम क्या लगाते हैं, आई यू एम. कैसे, जैसे एन ओ थ्री नेगेटिव आ जाए तो ये क्या था नाइट्रेट आयन, तो ये तो नेगेटिव का ही है आपके पास थायोसाइनेट, ठीक है। तो जैसे आपका पॉजिटिव का आ जाए, जैसे एन ओ पॉजिटिव है तो इसको क्या बोलेंगे हम, नाइट्रोसोनियम, आई यू एम लगाएँगे। N H two N H three positive आ जाए तो ये हाइड्रोजनियम होता है तो हाइड्रोजनियम, मतलब आई यू एम लगाएँगे पॉजिटिव कैटाइन में, और नेगेटिव में हम ओ लगाएँगे। तो ये आप एग्जाम्पल दे रखे हैं फ्लोरिन क्लोरिन, देख सकते हो, ठीक है। ये आपका थर्ड रूल है। अब फोर्थ रूल क्या आता है आपके पास, ऑर्डर।
और नेमिंग लिगेंड ऑर्डर क्या होगा? देखो फर्स्ट हम क्या करेंगे, पहले तो लिगेंड को किसमें और करेंगे, एनायनिक का नेम लेंगे, देन न्यूट्रल, देन पॉजिटिव, और उसके बीच में कोई भी स्पेस नहीं होगा, मतलब विदाउट हाइफन, ठीक है। हर एक ग्रुप ऑफ लिगेंड को हम रिटर्न करेंगे इंक्रीज। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे है ये कॉम्प्लेक्स दे रखा है C O N S three four C L N O two positive, तो आपके पास देखो अमोनिया एक हमें न्यूट्रल लिगेंड है, क्लोरीन एक नेगेटिव है, एन ओ, एन ओ टू क्या एक कैटायन। तो यहाँ पे लिगेंड को फर्स्ट नेम देंगे और किस ऑर्डर में देंगे, पहले एनायन को देना है, तो एनायन को ना यहाँ पे क्लोरीन, तो मीन्स क्लोरो हो गया। देन हम किसको देंगे, न्यूट्रल। न्यूट्रल कौन होता है यहाँ पे, अब एन ओ टू है तो नाइट्रो, बाद में किसको लेंगे, पॉजिटिव वाले को, तो अमीनो, ठीक है, तो अमीन दे दिया हमने। तो ये ऑर्डर होगा ना, क्लोरो नाइट्रो और अमीन। और ये भी सजेस्ट किया जो भी लिगेंड को हम नेम कर रहे हैं ना अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में करते हैं, जो भी उनके नेगेटिव, न्यूट्रल और फिर पॉजिटिव को, ठीक है, जो भी आपका कन्वेंशन में यूज़ कर रहे हैं। अब देखो न्यूमेरिकल परफिक्स क्या यूज़ करते हैं हम, ये हमें पता है, जैसे टू होता है तो हम डाई बोल सकते हैं, बाई, थ्री है तो ट्राई, फोर है तो टेट्रा, फाइव है तो पेंटा, सिक्स हेक्सा, ये आप देख सकते हो टेन तक आपके, टेन को होगा तो डेका बोल सकते हैं। जितने लिगेंड अटैच होंगे, जैसे टेन लिगेंड अटैच है तो उसका डेका, जो भी लिगेंड्स का नेम होगा वो लिख देंगे, ठीक है। ये तो सिंपल लिगेंड अटैच हो। अगर आपका पॉली सिलेबिक लिगेंड्स हो, जैसे N O C H two N type का पॉलीबेसिक, तो वहाँ पे अगर टू होता है हम बीस यूज़ करते हैं टर्म, थ्री हो तो ट्रिस यूज़ करते हैं, टेट्राकिस, पेंटाकिस और सिक्स हो तो हेक्साकिस, सेवन हो तो ऐसे ही। तो यहाँ पे के I S term extra आ जाती है। यहाँ पे सिंपल कॉम्प्लेक्स में हो तो टू के लिए बाई यूज़ करेंगे, पॉलीसिलेबिक में है तब आपका बीस यूज़ करते हैं। जैसे for example C H two N H two ये दे रखा है, तो ये क्या होता है, इन इथेन वन टू डाइमिन बोलते हैं। तो यहाँ पे देखो सी एच टू इसका नाम क्या होगा, इथाइलिन, और अमीन कितने यहाँ पे एन एच टू टू है, तो इसके लिए डाई यूज़ कर लिया। और कौन सा ग्रुप है, अमीन, तो इसको लिख दिया इथाइलिन डाई अमीन, ठीक है। तो ऐसे हम यूज़ करते हैं। जैसे यहाँ पे C six S five thrice पे है तो इसको कितने हैं ये आपके थ्री, तो ट्राई, और कौन सा ग्रुप है, फिनाइल, और बाद में फोस्फीन, ठीक है। तो एन टू है तो डाई नाइट्रोबेंजीन, ओ टू है तो डाई ऑक्सीजन, ये आप नेमिंग देख सकते हो, ठीक है। पॉलीबेसिक में हम इस टाइप से यूज़ करते हैं। तो ये आपके पास था फोर्थ रूल। अब देखो फिफ्थ आपके पास क्या बोलता है, फोर्थ में ये टर्म आ गया आपके पास। अब नेक्स्ट देखते हैं एंडिंग ऑफ नेम्स। नेम्स की एंडिंग क्या होगी, देखो जब कोई भी कॉम्प्लेक्स एनायनिक होता है ना, तो जो जब नेम लेते हैं ना सेंट्रल मेटल आयन का एंड, वो उसके लास्ट में लगाएंगे ए टी ई, एट लगाएंगे हम, ठीक है। वो कोई एग्जांपल से देखें, अगर कोई कैटायनिक या न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स है तब जो मेटल का नेम होगा ना उसके रिटर्न में उसके कोई भी करेक्टरिस्टिक हम यूज नहीं करेंगे, जो मेटल होगी ना उसका नेम सजेस्ट कर देंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक कैटायनिक कॉम्प्लेक्स दे दिया आपके पास, क्या C O N S three six C L three, ठीक है, ये कॉम्प्लेक्स दे दिया आपके पास। अब हम इसकी नेमिंग करनी है तो हम कैसे करेंगे, कैटायनिक है तो उसमें हम कोई भी वो करेक्टरिस्टिक्स यूज़ नहीं करेंगे। मीन्स पहले तो किसका नाम ले, कितने लिगेंड, पहला रूल देखा था हमने लिगेंड को देखते हैं मेटल से पहले, तो लिगेंड कितनी है, सिक्स है, तो सिक्स के लिए क्या टर्म यूज़ करेंगे, हेक्सा। लिगेंड कौन सा है, अमोनिया, तो इसको अमीन हो गया। फिर लिखेंगे हम मेटल, मेटल कोऑर्डिनेशन स्फीयर वाली टर्म पहले लिखनी होती है हमें, और जो बाहर होती है ना, जैसे यहाँ पे क्लोरीन बाहर है कोऑर्डिनेशन स्फीयर से, उसको बाद में लिखेंगे। अब पहले तो हमने लिख दिया लिगेंड वाले को, तो हेक्सा अमीन, और मेटल कौन थी, कोबाल्ट, कोबाल्ट लिख दिया। उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट कर लोगे आप। यहाँ पे देखो कैसे निकालोगे, एक्स माइनस, अब अमोनिया का हमें पता है कि neutral ligand zero equal to minus three, तो एक्स की वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी प्लस थ्री की टर्म में।
तो यहाँ पे तो हो गया हेक्सामीन कोबाल्ट थर्ड, और अब कौन सा है? क्लोरीन नेगेटिव है तो I D हम यूज देखा था तो ये हो जाएगा क्लोराइड, ठीक है। तो वैसे ही अगला कॉम्प्लेक्स दे रखा है तो उसके लिए भी आप यूज़ कर सकते हो, जैसे पोटेशियम एंड पेंटाक्लोराइड। तो ये कुछ एग्जांपल जैसे आयरन अगर आपका एनायनिक में है तो फेरेट बोलेंगे, ए जी है तो आर्जिनेट बोलेंगे, सी यू है तो कुपरेट बोलेंगे, तो ऐसे देख सकते हो, यू है तो एरेट बोलेंगे, ए यू मेटल है गोल्ड। अब नेक्स्ट आते हैं oxidation state central metal atom की और आयन की, वो भी हमें निकालनी पड़ती है। वो हम रोमन में लिखते हैं, ऐसे नहीं वन वैसे नहीं लिखते, काउंटिंग वाला वन नहीं लिखते हम, यहाँ पे रोमन वर्ड होते हैं जैसे फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये देख सकते हो आप। जैसे यहाँ पे C O N S three five C L C L two, इस केस में अगर लिगेंड कौन है क्लोरीन और अमीन, तो एक्स प्लस लिगेंड कितने अमोनिया की फाइव, न्यूट्रल लिगेंड है तो चार्ज जीरो हो गया, माइनस क्लोरीन पे charge minus one minus two, तो एक किस कितने ऑक्सीडेशन टू प्लस थ्री, तो ऐसे हम कैलकुलेट कर रहे हैं। ये रूल बता रखा है कैसे कैलकुलेट करेंगे, और रिटर्न यहाँ पे सीधा थ्री नहीं लिखेंगे, रोमन में लिखेंगे थर्ड, ये आपको पता है। अब नेक्स्ट आता है आपका रूल ब्रिजिंग में। देखो कुछ ब्रिजिंग ग्रुप होते हैं, ब्रिज होता है एक टाइप का, तो उनमें लिगेंड एक ब्रिज की तरह काम करता है दो मेटल एटम के बीच में, ठीक है। तो वहाँ पे ग्रीक लेटर हम म्यू यूज़ करते हैं, म्यू ग्रीक वाला, बिफोर लिगेंड के नेम से पहले आप म्यू प्रीफिक्स यूज़ करोगे, और उसके रिपीट भी कर सकते हैं डिफरेंट टाइप जो भी लिगेंड आ जाए तो। अभी हमने देख लिया देखो दो या दो से ज़्यादा अगर कोई ब्रिजिंग ग्रुप है और सेम काइंड के हैं तो तब उसके लिए दो मेटल हैं, तो जैसे डाई म्यू, अगर पोली में है तो बीस म्यू ऐसे यूज़ कर सकते हैं हम। जैसे फॉर एग्जांपल एक कॉम्प्लेक्स दे दिया N S three five chromium O H chromium N S three five C L five, ये एक ब्रिजिंग लिगेंट होगा, ओ एच से दोनों टाइप लिगेंट। तो अब ब्रिजिंग है तब हम क्या यूज़ करेंगे म्यू। अब यहाँ पे कौन सा है ओ एच, ओ एच को क्या बोलते हैं हाइड्रोक्सो, ठीक है। अब किस क्या टर्म यूज़ करेंगे कॉम्प्लेक्स टाइप बीस, और अब कितनी है लिगेंड फाइव, तो इसके लिए पेंटा, और लिगेंड कौन सा एन एस थ्री अमीन, तो पेंटा अमीन। अब कॉम्प्लेक्स यहाँ पे क्रोमियम, ठीक है। अब ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट कर लेंगे, और बाहर क्या है क्लोरीन, तो इसको क्लोराइड। जो बाहर वाला होता है ना, चाहे फाइव फोर थ्री हो, उसके लिए ऑक्सीडेशन स्टेट यूज़ नहीं करते हम, जो कोऑर्डिनेशन स्पीयर के अंदर होता है ना उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट लिखते हैं, ये बात आपको पता होनी चाहिए। ये ब्रिजिंग लिगेंड के डिफरेंट टाइप ऑफ एग्जाम्पल दे रखे हैं, ये आप पढ़ सकते हो यहाँ से। अब एक दे रखा है पॉइंट ऑफ अटैचमेंट। देखो आपने एक टर्म पढ़ी होगी, जैसे लिगेंड हमने टाइप पढ़ लिया, बाइडेंटेंट, यूनिडेंटेंट, ट्राइडेंटेंट, जहाँ पे यूनि का मीन्स एक ही साइट होती थी डोनेट करने की, लिगेंड डोनेट ही तो करता है मेटल आयन को। अगर बाइडेंटेंट है मीन्स दो साइड, दो डोनेट करने वाले हैं यहाँ पे, जैसे इथेन में हमने पढ़ा था, इथेन वन टू डाइमीन में। एक होता है आपके पास एम्बिडेंट लिगेंड, आपने पढ़ा भी होगा इलेवन ट्वेल्थ में भी, ठीक है, और बी एस सी में भी। तो एम्बिडेंट लिगेंड क्या होता है, जहाँ पे है ना एक ही एटम, जैसे आपके पास नाइट्रो है तो दो साइड्स हो सकती हैं अटैच होने की, ठीक है, अटैचमेंट आपके दो हो सकती हैं, मोर देन वन एक ही लिगेंड में, ठीक है। जब कोई भी लिगेंड कोऑर्डिनेट करता है more than one point of attachment, तो उसको हम एम्बिडेंट लिगेंड बोलते हैं। जैसे आपके पास नाइट्रो होता है एन ओ टू, तो यहाँ पे साइड नाइट्रोजन से भी अटैच हो सकता है, मेटल अपने इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, या ऑक्सीजन के थ्रू भी कर सकता है नाइट्रेटो में। एक थायोसाइनेट होता है जैसे एस सी एन, तो यहाँ पे सल्फर से भी कर सकता है और यहाँ पे नाइट्रोजन से भी कर सकता है वो, ठीक है, सल्फर नाइट्रोजन दोनों से। जैसे आपके पास ऑक्सलेट, डाइथायोक्सलेट है तो यहाँ पे सल्फर ऑक्सीजन, तो ये इनके एग्जाम्पल्स दे रखे हैं कैसे अटैचमेंट पे भी डिपेंड करता है, जिससे अटैच हो रहा होगा ना उसी का नाम होगा।
अब देखो, अगर एम मेटल अगर नाइट्रोजन से अटैच तब तो हम नाइट्रो यूज़ करेंगे। अगर मेटल ऑक्सीजन से अटैच होती एन ओ टू वाली स्ट्रक्चर में तो अब हम नाइट्रो यूज़ करेंगे। तो ये कुछ है, आपको पता होना चाहिए कि ऐसे इसमें नेमिंग में गलत हो जाता है तो इसलिए हमें सारे रूल्स को फॉलो करना पड़ता है। ठीक है? अब नेक्स्ट आता है नेमिंग ऑफ़ ज्योमेट्रिकल आइसोमर। हमें पता है ज्योमेट्रिकल आइसोमर जैसे आपने पढ़ा होगा सिस ट्रांस होते हैं। ठीक है, सिस में जब सेम ग्रुप सेम साइड होते हैं, अगर ट्रांस होता है तो उसमें सेम ग्रुप अपोजिट साइड होते हैं तो ज्योमेट्रिकल आइसोमर का भी हम यूज़ कर सकते हैं, सिस और ट्रांस वो हम, ठीक है। जैसे स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स आपका, स्क्वायर प्लेन में चार लिगेंड होते हैं तो उसमें देखेंगे हम लिगेंड के वो ट्रांस है या सिस है, उसके अकॉर्डिंग हम लिख सकते हैं। जैसे एक कॉम्प्लेक्स दे दिया प्लेटिनियम सी एल, अब फर्स्ट आप तो एक लो सिस है या ट्रांस है। अब देखो क्लोरीन और chlorine same side ligand attach same है तो सिस हो गया, अपोजिट होते हैं तब ट्रांस होता था, सिस लिख लिया हमने। अब अमीन कितने टू तो डाई अमीन, और क्लोरीन कितने टू तो डाई क्लोरो। अब फिर मेटल कौन सी है प्लेटिनियम, और ये ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट कर लिया। अमोनिया की तो जीरो थी, क्लोरीन कितने थे टू तो टू आ गया। वैसे हम ट्रांस के लिए तो ज्योमेट्रिकल आइसोमर की भी आनी चाहिए। ये नेमिंग ऑप्टिकल आइसोमर की, तो ऑप्टिकल में तो क्या होता है रोटेशन पे डिपेंड करता है। आपने टू टाइप पढ़ी होंगे, एक होता है लियो रोटेटरी, एक होता है डेक्स्ट्रो। लियो में तो क्या होता है वो लेफ्ट साइड रोटेट करता है लाइट को, और डेक्स्ट्रो रोटेट में वो राइट साइड रोटेट करता है प्लेन लाइट को, तो उसमें हम पॉजिटिव और नेगेटिव साइन यूज़ करते हैं। लियो के लिए तो नेगेटिव साइन यूज़ करते हैं और डेक्स्ट्रो के लिए पॉजिटिव। ये टर्म आपको बतानी चाहिए। ये कुछ एब्रीवेशंस होती हैं, जैसे सिंपल ई एन लिखा मिले तो इसका मतलब क्या है ethane one two diamine, P Y लिखा मिले इसका मतलब पीरिडीन। तो ये टर्म आपको पता होना चाहिए कि इस सफिक्स का ये मतलब है, ठीक है। बाई पिरिडीन लिखा है तो इसका क्या मतलब, ओ एक्स लिखा है तो मतलब ऑक्सलेट है डाइन, ये पढ़ सकते हैं। जैसे ई डी टी है, कई बार full form of E D T है तो इथाइलिन डाइमीन टेट्रा एसिड, तो ये टर्म्स आपको पता होना चाहिए। जैसे डी एम सो है, डी एम जी है, ये इंपॉर्टेंट टर्म है, तो ये ऑल थिंग्स आप पढ़ लेना। फिर आगे नोट दिखा रखा है, जैसे ओल्ड सिस्टम में पहले हम हैलाइड लिगेंड को फ्लोरो, फ्लोरो ब्रोमो ऐसे बोलते थे, बाद में आईयूपैक नेम में हम एफ नेगेटिव को फ्लोराइडो बोलने लगे, क्लोरीन को क्लोराइडो, ब्रोमाइडो, हाइड्रोडो, चेंज होते रहते हैं ना आईयूपैक नेम में। फिर साइनाइड को हम साइनाइडो ऐसे पॉपुलर नहीं, साइनो भी बोल सकते हैं, जैसे नाइट्रो के साइड से हम पढ़ सकते हैं। ये कुछ एग्जाम्पल्स दे रखे हैं, वो आप देख सकते हो, कुछ प्रॉब्लम हो तो आप बता सकते हो, वही सारे रूल्स लगा रखे हैं, ठीक है। ये दे रखा है, देख सकते हो कोई भी एग्जाम्पल्स। देखो सबसे सिंपल एग्जाम्पल्स लो, जैसे ये है के बी एफ फोर है, तो सबसे पहले के को क्या बोलते हैं पोटेशियम, तो पोटेशियम वाले लिया। अब कितने फ्लोरीन है यहाँ पे चार, तो टेट्रा, और फ्लोरीन को फ्लोरो और बी को बोरोन यहाँ पे, और ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट आ गई तो बोरेट, तो पोटेशियम टेट्राफ्लोरोबोरेट थर्ड। तो ईजी है, आप सभी की प्रैक्टिस करना। जब आप प्रैक्टिस करोगे ना तो आपको पता चलने लगेगा इस रूल में हम जैसे क्लोराइड लगाना है, एट लगाना है, ऑक्सीडेशन स्टेट, म्यू कब लगाना है, ये वो थिंग्स सबको पता चल जाएँगे। तो यहाँ पे एग्जाम्पल्स दे रखे हैं डिफरेंट, आप प्रैक्टिस करना है इनकी। होप।